नमस्कार, मैं अंकित स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे चैनल Online Prep में। आज के इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे वर्णमाला, जो आज का हमारा टॉपिक होगा व्यंजन, यानी व्यंजन की परिभाषा क्या है, व्यंजन के कितने प्रकार हैं, व्यंजनों का उच्चारण किस प्रकार से करेंगे और उससे संबंधित कुछ अभ्यास प्रश्नों को भी इस आज के इस क्लास में हम लोग हल करेंगे। तो आप लोग इस क्लास को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आज की यह क्लास काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। पिछली क्लास में जैसा कि आप लोग एक बार दिखा देते हैं, हमने स्वर को पढ़ा था कि स्वर की परिभाषा क्या है, वर्णमाला में कुल कितने स्वर हैं, स्वरों के भेद क्या है, इस पे हमने विस्तार से पढ़ा था और समझा था। तो आज की इस क्लास को शुरू करने से पहले आप लोगों को बता दें कि जो भी student UP BEd entrance exam 2023 के लिए हमारे क्लास को ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल या मैसेज करके जानकारी प्राप्त करके हमारे क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं वर्ण क्या है। वह छोटी सी छोटी ध्वनि जिसके टुकड़े न हो वर्ण कहलाता है। यानी हम देख लेते हैं कि किस प्रकार से समझते हैं वर्ण क्या है। जैसे स्वर हमने पढ़ा था पिछली क्लास में, अ, ई, उ, ये क्या है? वर्ण हैं। इसके हम दो टुकड़े नहीं कर सकते हैं, यह स्वतंत्र रूप से इसका उच्चारण होता है, वह स्वर कहलाते हैं। लेकिन व्यंजन क्या है, उसकी परिभाषा को हम समझेंगे। वर्ण और ध्वनि, वर्ण और ध्वनि एक दूसरे के पर्याय है। यानी वर्ण क्या है? ध्वनि का लिखित, लिखित रूप जो है वर्ण कहलाता है, और ध्वनि जो है वर्ण का मौखिक रूप, यानी मौखिक रूप जो है ध्वनि कहलाता है। तो वर्ण और ध्वनि एक दूसरे के पर्याय हैं। तो हम आशा करते हैं कि आप लोग वर्ण को समझ गए होंगे। तो व्यंजन को आप समझेंगे, व्यंजन क्या है। जो वर्णों की सहायता से बोले जाते हैं व्यंजन कहलाते हैं। यानी स्वर क्या है? स्वर स्वतंत्र होते हैं, किसी दूसरे की सहायता से नहीं बोले जाते। लेकिन व्यंजन जो है वह जो व्यंजन वर्ण है वह दूसरों की सहायता से बोले जाते हैं, वह स्वतंत्र रूप से उसका उच्चारण नहीं होता है, व्यंजन कहलाता है। जैसे हम उदाहरण के तौर पे समझेंगे, क, क क्या है, यहाँ हम देखेंगे क में जब हम हलंत लगाएंगे तो क जो है लिखित रूप से वर्ण है, लेकिन हम इसका ध्वनि में उच्चारण नहीं कर सकते हैं। जैसे ही हम इसको अ लगाएंगे, अ यानी अ स्वर लगाएंगे तो यह हमारा बन जाएगा क। तो इसका उच्चारण हम आसानी से कर सकते हैं, सहज से, सहजता से कर सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से हम समझेंगे कि क जो है, चाहे हम देख लेते हैं ख, ख क्या है, यह वर्ण है, ले क्या है, ये वर्ण है। कौन सा वर्ण है, तो व्यंजन वर्ण है। कैसे, यह जो व्यंजन वर्ण है वह स्वरों की सहायता से बोली जाती है, बिना स्वर के उसका हम उच्चारण नहीं कर सकते हैं। लेकिन जब हम लिखित रूप में व्यंजन को लिखेंगे ख, तो इस प्रकार से लिखेंगे, यह लिखित रूप है। लेकिन जब हम ध्वनि में इसका उच्चारण करेंगे तो इसका उच्चारण नहीं कर सकते हैं, यानी ध्वनि व्यंजन को ध्वनि के रूप में उच्चारण करने के लिए हमें स्वरों की सहायता लेनी होगी। यानी कौन सा स्वर इसमें लगेगा, ख के लिए ख यानी लास्ट में आ रहा अ, तो क्या होगा ख। तो इस प्रकार से हम समझेंगे कि व्यंजन वह होते हैं जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं। ठीक है, आगे हम देखते हैं व्यंजन तीन प्रकार के होते हैं। पहला स्पर्श व्यंजन, दूसरा अंतस्थ व्यंजन, तीसरा ऊष्म व्यंजन। हम यहाँ देख लेते हैं कि क से लेकर म तक के जो वर्ण हैं वह 25 वर्ण कहलाते हैं। उससे पहले हम जान लेंगे कि हिंदी वर्णमाला में जो मूल रूप से व्यंजन हैं वह 33 माने जाते हैं। दो जो व्यंजन हैं वह द्विगुण, यानी आप ध्यान देंगे द्विगुण व्यंजन है। चार आपके जो है मिश्रित, मिश्रित जो संयुक्त व्यंजन कहते हैं, जिसे संयुक्त व्यंजन है। इस प्रकार जो है कितने हो जाते हैं, उनतालीस हो जाते हैं। ठीक है, क्या वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या। आगे हम देखेंगे कि इसके उच्चारण में हवा, कंठ, तालु, मूर्धा, दांत या ओठों का स्पर्श करके मुख से बाहर आती है। क्या हवा। इनके कुल पांच वर्ग होते हैं। हर वर्ग में पांच पांच व्यंजन हर वर्ग का पहले वर्ण का नाम पर रखा जाता है। स्पर्श व्यंजन कौन कौन से हैं, जैसे आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि स्पर्श व्यंजन कौन कौन से हैं, तो क वर्ग से लेकर प वर्ग तक। क वर्ग में यानी क, ख, ग, घ, अंग से लेकर प वर्ग में प, फ, ब, भ, म तक के जितने भी वर्ण हैं, व्यंजन वर्ण हैं, ये सभी स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। यानी क्या कहलाते हैं, स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। आगे हम पढ़ेंगे कि क वर्ग का उच्चारण किस प्रकार करते हैं। क वर्ग का उच्चारण मुख के कंठ से करते हैं, यानी हमारे शरीर से जब कोई हवा या जैसे ही उच्चारण करते हैं तो सबसे पहले कंठ से हवा निकल हो, होके गुजरती है। तो कंठ से क वर्ग का उच्चारण करते हैं, च वर्ग का तालु से करते हैं, ट वर्ग का मूर्धा से करते हैं। ट वर्ग में ट, ठ, ड, ढ, ण तक, फिर त वर्ग का दंत से करते हैं और प वर्ग का ओष्ठ से करते हैं। आगे अभी हम विस्तार से चीज़ों को पढ़ेंगे और डायग्राम के माध्यम से समझेंगे। अंतस्थ व्यंजन क्या है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। अंतस्थ व्यंजन ये चार संख्या है, इसमें जो चार संख्या है कौन कौन से हैं, य, र, ल, व, क्या है, अंतस्थ व्यंजन कहलाते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम में पूछा जाता है, इसे आप लोग याद रखेंगे। अब आप एक और बात ध्यान में रखेंगे, आपका प्रश्न होगा कि सर इन सभी वर्डों के नीचे हलंत क्यों लगा हुआ है। जैसे हम लिख कर आपको बता देते हैं, अंतस्थ व्यंजन में य के नीचे लिखा हुआ है। जैसे अभी हमने बात किया कि जब हम व्यंजन को वर्ण में लिखते हैं, लिखित रूप देते हैं, तो वह इस प्रकार लिखा होता है। जैसे ही हम उसका उच्चारण करते हैं ध्वनि के रूप में, तो वह स्वरों की सहायता लेकर इस प्रकार हो जाता है, ये यह हो जाता है, यानी यह में य, व, यानी अंतिम में अ की वर्ण यानी अ की मात्रा लगा होता है। तो इस प्रकार से हम व्यंजनों का उच्चारण कर पाते हैं। ठीक है, ऐसे यदि हमको उच्चारण करना होगा, यहाँ पर हलंत लगा के र, तो इसका उच्चारण आप कर सकते हैं नहीं, र यानी जैसे ही स्वरों की सहायता लेंगे, चाहे अ का सहायता, सहायता लेंगे या ई का भी सहायता ले सकते हैं, ई का, छोटी ई का सहायता लेंगे तो क्या होगा, र में री, तभी हम उसे जो है उसका उच्चारण कर सकते हैं। इस प्रकार से हम व्यंजनों का उच्चारण करने के लिए स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है, चाहे कोई भी स्वर हो। यहाँ देख सकते हैं ए का हम जब सहायता लेंगे तो क्या हो जाएगा, र पे रे, इस प्रकार से हम उच्चारण कर सकते हैं। इनका उच्चारण स्वरों और व्यंजनों के मध्य होता है। किसका? अंतस्थ व्यंजन का जो उच्चारण होता है वह स्वरों और व्यंजनों के मध्य होता है। ठीक है, ऊष्म व्यंजन क्या है, काफी महत्वपूर्ण है। ये भी संख्या में चार होते हैं। कौन कौन से होते हैं? श यानी तालव्य श, श जो आपका मूर्धन्य स है, और एक स है दंत स, और एक ह है। इनके उच्चारण में हवा मुख से टकराकर उष्मा पैदा करता है। यानी आप लोग ध्यान देंगे कि जो ऊष्म व्यंजन है कौन कौन से चार हैं, यहाँ आप ध्यान देंगे तालव्य श, मूर्धन्य स, दंत स और ह। इनका उच्चारण जब हम करते हैं तो यह उष्मा प्रदान करते हैं, या एक कर सकते हैं उष्मा पैदा होता है, गर्मी होती है। जैसे उच्चारण करिए आप श, स, इस प्रकार से क्या होता है, गर्म हवा निकलती है। तो इस प्रकार के जो उच्चारण होते हैं चार ऊष्म व्यंजन कहलाते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे और याद भी रखेंगे, साथ साथ नोट भी करते जाएं अपने नोटबुक में अपनी भाषा के अनुसार, तो आपको चीज़ें बहुत आसानी से याद हो जाएंगी और आप समझ सकते हैं। आगे हम देखेंगे संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन क्या है? जब दो अलग-अलग व्यंजन संयुक्त होने पर अपना रूप बदल देते हैं तब वे संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। कैसे? अब उदाहरण के माध्यम से समझेंगे। यहाँ देखेंगे छत्री छ, त्र, ज्ञ और स जो है क्या है, संयुक्त व्यंजन है। कैसे संयुक्त व्यंजन है? दो व्यंजनों के मेल से बने हुए व्यंजन हैं, वह संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। जैसे छत्री छ को जब हम अंग्रेजी में लिखते हैं तो क्या लिखते हैं, के एस एच ए, ठीक है, तो क्या होगा छत्री छ। तो यहाँ के से क्या हो जाएगा, क। जैसे हम देखते हैं अंग्रेजी में लिखते हैं ए, ए लिखते हैं तो क्या होता है हिंदी में अ होता है, लेकिन हम जब वर्ण अंग्रेजी वर्णमाला में डबल ए लिखते हैं तो क्या हो जाता है, आ। तो इसी प्रकार से के के बाद ए नहीं लगा है तो क्या होगा, वर्ण में इस प्रकार हलंत लगा होगा तो आधा क होगा, फिर पूरा यहाँ मूर्धन्य स होगा, यस एच ए यानी पूरा मूर्धन्य श। इसी प्रकार से त्र को हम समझेंगे। त्र का मतलब टी आर ए, जब अंग्रेजी में हम समझेंगे तो टी क्या होगा, त होगा, जो इसमें हलंत लगा है त वर्ड होगा, और पूरा जो है र होगा, यहाँ र के बाद ए लगा है तो यह र होगा, तो इस प्रकार से त्र बनता है। ज्ञ में क्या होगा, जी वाई ए, जी से आपका ज हो जाएगा, फिर वाई ए य हो जाएगा, इस प्रकार ज ज्ञ बनता है। तो आप लोग ध्यान रखेंगे, एग्जाम में पूछा जाता है कि ज्ञ किन दो संयुक्त वर्णों से बने हैं, तो ज और य से बना है। स्र जो आपका है तालव्य स और र से मिलकर स्र संयुक्त व्यंजन का निर्माण होता है। ठीक है, अब आगे हम चलते हैं द्वितीय व्यंजन को पढ़ लेते हैं। द्वितीय व्यंजन क्या है, एग्जाम में पूछा जाता है, एक ऑप्शन, एक विकल्प आता है, एक प्रश्न आता है द्वितीय व्यंजन से। जब एक व्यंजन अपने जैसे दूसरे व्यंजन के साथ आते हैं तो वे द्वितीय व्यंजन कहलाते हैं। काफी महत्वपूर्ण है। देखिए कैसे, बच्चा, कच्चा, सज्जा, यानी आप लोग कहेंगे सर यहाँ तो हम देख रहे हैं इस प्रकार से अल्प भी तो द्वितीय व्यंजन होना चाहिए, लेकिन नहीं। कैसे, यहाँ दिया हुआ है परिभाषा, एक व्यंजन अपने जैसे, यानी जो यहाँ आधा लगा हुआ है बच्चा में च, वह आगे अपने ही जैसे व्यंजन के साथ जुड़ रहा है, वह द्वित्व व्यंजन कहलाता है। जैसे यहाँ देख लेते हैं दिल्ली, दिल्ली में क्या है, ल आधा है लेकिन पूरा ल के साथ जुड़ रहा है, यानी अपने जैसे ही वर्ण के साथ जुड़ रहा है। जो अपने जैसे वर्ण के साथ जुड़े और दो व्यंजन हो जिसमें एक आधा हो एक पूरा हो, वे द्वित्व व्यंजन कहलाते हैं। तो इस प्रकार आप आसानी से समझेंगे। आगे हम देखेंगे चित्र के अनुसार कि किस प्रकार से व्यंजनों का उच्चारण मुख के माध्यम से किया जाता है। यहाँ तो यहाँ देखेंगे उच्चारण के स्थान के आधार पर व्यंजन के भेद। कंठ, कंठ से क्या होता है, जिन व्यंजनों का उच्चारण कंठ से होता है क्या कहलाता है, वह कंठ कहलाता है। क वर्ग के, जैसा कि अभी हमने पढ़ा था, क वर्ग के जितने हैं, चाहे क हो, ख हो, ग, घ, अंग तक क्या होता है, यह कंठ वर्ग से इसका उच्चारण होता है। अब हम चित्र के माध्यम से समझेंगे कि कंठ कहाँ पे है। कंठ ये आपका, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये कंठ है। जब हवा निकलता है तो जैसे उच्चारण करेंगे, आप लोग उच्चारण करते हुए पढ़ेंगे तो चीज़ें आसानी से समझ में आएगी। आप उच्चारण करिए, चलिए शुरू करिए, उच्चारण करिए क वर्ग का। क, ख, ग कहाँ से हो रहा है? जो हमारा हवा निकल रहा है वो कंठ से होकर निकल रहा है, यानी इसमें कंठ का प्रयोग हो रहा है। तो क वर्ग के जितने हैं वह कंठ से प्रयोग होते हैं। ठीक है, आगे हम देखेंगे तालव्य वर्ग। तालव्य वर्ग जिनके उच्चारण में जीभ का अग्रभाग तालु को स्पर्श करता है, वे तालव्य व्यंजन या तालव्य वर्ण कहलाते हैं। उदाहरण देख लेते हैं, च वर्ग य और स जो है तालव्य कहलाते हैं। च वर्ग में च, छ, ज, झ से लेकर य तक के जितने भी वर्ण हैं च वर्ग के अंतर्गत आते हैं, उनका उच्चारण तालव्य से होता है। य का उच्चारण तालव्य से होता है और ये स, आप जो बड़ा स है जिससे आप साम लिखते हैं, ये तालव्य स है। इस प्रकार आप समझेंगे कि तालव्य स कौन है, तो बड़ा स जो आपका तालव्य स। अब यहाँ मानचित्र में देखेंगे तालव्य कहाँ है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये आपका दिया हुआ तालव्य, यहाँ आप देख सकते हैं इसमें क्या है, जीभ का अग्रभाग तालु को स्पर्श करता है। आप लोग उच्चारण करके देख सकते हैं, च, छ, ज। यहाँ देखेंगे आपका जो जीभ है ऊपर तालु को टच कर रहा है, यानी तालु को स्पर्श कर रहा है। तो इस प्रकार के जो वर्ण हैं उनका उच्चारण तालव्य से होता है। अगला हम देख लेते हैं मूर्धन्य यानी मूर्धा से। जिन व्यंजनों का उच्चारण मूर्धा से होता है वह मूर्धन्य कहलाता है। इस प्रकार में जीभ मूर्धा को स्पर्श करती है। कैसे?
इसका उदाहरण देख लेते हैं, ट वर्ग के जितने भी वर्ण हैं व्यंजन वर्ग, चाहे ट, ठ, ड, ढ से लेके अ तक, और यहाँ पर षटकोर स वाला यानी मूर्धन्य स, ये मूर्धा से इनका जो है उच्चारण होता है। मूर्धा कहाँ है हम देख लेते हैं, जैसा कि डायग्राम में आप लोग देख सकते हैं, ये मूर्धा आपका है, यहाँ जैसा कि देख सकते हैं। जैसे ही ट वर्ग का ट, ठ, आपका जो जीभ है वह ऊपर जाकर तालव्य के बाद, यानी तालव्य क्या है यहाँ है, तालव्य के बाद यहाँ मूर्धा है, इसको टच कर रहा है। आप लोग उच्चारण करके आसानी से चीज़ें समझ सकते हैं। उच्चा उदाहरण के माध्यम से, उच्चारण के माध्यम से आप जो है वर्णों को विभाजित कर सकते हैं कि कैसे इनका उच्चारण हो रहा है, कंठ से, तालव्य से, मूर्धा से, या आप इस तरीके से याद कर सकते हैं, क वर्ग का कंठ से, च वर्ग का तालु से, ट वर्ग का मूर्धा से और त वर्ग का दंत से। यहाँ पढ़ेंगे दंत से जिन व्यंजनों का उच्चारण दांत की सहायता से होती है वह दंत व्यंजन कहलाते हैं। इसमें जीभ की नोक ऊपरी दांत की पंक्ति को स्पर्श करता है। यानी त वर्ग जो है, त वर्ग में जितने हैं त, थ, द, ध और न, ये सभी क्या हैं, इनका उच्चारण दंत से होता है। उसके साथ साथ स यानी छोटा स, जिसे हम सड़क लिखते हैं, यह स जो है तालव्य स कहलाता है। तो आप लोग इन इसमें स्पष्ट रूप से जान जाएंगे कि यहाँ जो आप लोग देख सकते हैं, ये जो आपका बड़ा स है यह तालव्य स है, लेकिन छोटा स है यह दंत स है, और षटकोण स जो है इसका उच्चारण मूर्धा से होता है, तो यह मूर्धन्य है। तो इस इन तीनों स के में स्पष्ट रूप से आप अंतर समझ सकते हैं। ठीक है, त वर्ग का उच्चारण करिए, त, थ, द, ध। देखिए क्या हो रहा है, आपका जीभ जो है ऊपर दांत, ऊपरी दांत की जो आपका जीभ का नोक है ऊपर की दांत को पंक्ति को स्पर्श कर रहा है। तो इस माध्यम से आप समझ सकते हैं त वर्ग के जो इतने भी व्यंजन हैं उनका उच्चारण किससे हो रहा है, दंत से होता है। ठीक है, ओष्ठ, यहाँ हम देख लेते हैं दंतोष्ठ। दंतोष्ठ यानी दंत और दांत और ओष्ठ से, दोनों से जिसका उच्चारण होता है वह दंतोष्ठ कहलाता है। यानी इन ध्वनियों के उच्चारण के समय जीभ दांतों को लगती है तथा होंठ को भी कुछ मुड़ती है। वह कौन सा है? वह। वह क्या है? वह जो है आपका वह दंतोष्ठ है। वह व्यंजन का एक वर्ण है जिनका उच्चारण दंत और ओष्ठ दोनों से होता है, यानी दंतोष्ठ से। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसे आप लोग याद रखेंगे। ओष्ठ क्या है? ओष्ठ वह है कि वह ओष्ठ व्यंजनों का उच्चारण दोनों ओठ यानी परस्पर स्पर्श करते हैं, जैसे प वर्ग। प वर्ग का उच्चारण आप लोग करिए प से लेके म तक, प फ ब। देखिए इसके उच्चारण करने में जो दोनों हमारे ओठ हैं, लिप यहाँ पर हैं, वह एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हैं यानी टच कर रहे हैं। तो ऐसे जो वर्ण हैं वह क्या कहलाते हैं, ओष्ठ कहलाते हैं। तो इस प्रकार से हम समझ जाएंगे, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आ गई होगी कैसे हम उच्चारण करते हैं जो है व्यंजनों का। ओष्ठ कहाँ है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये आपका ओष्ठ है, आप लोग जानते हैं। यह उच्चारण करते हैं तो दोनों ओठ एक दूसरे को टच करती है तो ओष्ठ व्यंजन कहलाती हैं। आगे हम देखेंगे प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों के भेद, ठीक है। प्रयत्न के आधार पर हम देखेंगे यानी नासिक व्यंजन क्या है, पार्श्विक व्यंजन क्या है, लुंठित व्यंजन क्या है, उत्क्षिप्त व्यंजन क्या है, ये काफी महत्वपूर्ण है। नासिक व्यंजन यानी जिन व्यंजनों का उच्चारण वायु नासिका मार्ग से होकर आती है, यानी काफी बहुत ही सरल है, बस चीजों को आसानी से समझेंगे। हर वर्ग का पांचवा अक्षर यानी क वर्ग का, च वर्ग का, ट वर्ग का, त वर्ग का और प वर्ग का पांचवा अक्षर जो है अंग, यहाँ देखेंगे न, म, य और र जो है यह क्या कहलाते हैं, नासिक के व्यंजन कहलाते हैं, ठीक है। इसे पंचामक्षर भी कहते हैं। क्या कहते हैं, पंचा पंचामक्षर भी कहते हैं, अनुनासिक व्यंजन भी कहते हैं। तो आप इसे समझ जाएंगे, ठीक है। पार्श्विक क्या है, आप लोग ध्यान देंगे। पार्श्विक आपके एग्जाम में पूछेगा यहाँ किस प्रकार से आता है, पार्श्विक व्यंजन कौन से हैं, तो जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख के मध्य दो अंगों से मिलने वाले वायु मार्ग अवरुद्ध होते हैं, पार्श्विक व्यंजन कहलाता है। देखिए ये आपका जो है पार्श्विक का परिभाषा है, लेकिन आसानी से चीज़ों को आप समझेंगे कि पार्श्विक व्यंजन क्या है। तो ल आपका जो होता है पार्श्विक व्यंजन है, ठीक है। लुंठित व्यंजन क्या हुआ, तो लुंठित व्यंजन र है। तो आप लोग ध्यान देंगे जब लुंठित आएगा तो लुंठित से र आएगा, यानी ल नहीं आएगा। पार्श्विक जब आएगा तब वहां ल व्यंजन आएगा, लेकिन जब लुंठित पूछेगा कि लुंठित व्यंजन कौन सा है तो र जो है वह लुंठित व्यंजन कहलाता है। आगे देखेंगे उत्क्षिप्त व्यंजन क्या है। उत्क्षिप्त व्यंजन जो है यहाँ आप देखेंगे उच्चारण में जीभ की नोक झटके से तालु को छूकर वापस आ जाती है। उत्क्षिप्त व्यंजन का कौन सा है, ढ और ड। यहाँ आप देखेंगे ढ कौन सा है, सड़क में जो आता है यह उत्क्षिप्त व्यंजन है। इस प्रकार से हम समझेंगे ढ ये क्या उत्क्षिप्त व्यंजन भी कहते हैं, इसे द्विगुण व्यंजन भी कहते हैं। दोनों नाम आप जान लेंगे, द्विगुण व्यंजन या उत्क्षिप्त व्यंजन भी इसे कहते हैं। तो चीजों को आसानी से आप समझ लें। अर्धस्वर क्या है, यह और वह जो है अर्धस्वर है। स्वर पढ़ते समय हमने इन चीजों को आसानी से पढ़ा था और समझा था।
स्वर तंत्रियों में यहाँ देखेंगे, स्वर तंत्रियों में उत्पन्न कंपन के आधार पर हम पढ़ेंगे। अघोष क्या है, सघोष क्या है, काफी महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के दृष्टि से, एग्जाम में पूछा भी जाता है। अघोष क्या है, सघोष क्या है, अल्प प्राण क्या है, महाप्राण क्या है, बहुत आसानी से हम समझेंगे। परिभाषा को भी समझ लेंगे कि आप लोग याद भी रखेंगे चीज़ों को। यदि परिभाषा से नहीं याद होगा तो हम जो है उसे ट्रिक से याद करेंगे, कैसे याद करना है। अघोष क्या है, जिन ध्वनियों के उच्चारण में के समय स्वर तंत्रियों में कंपन न हो, यानी जब हम उच्चारण करते हैं तो हमारे मुख में कहीं कंपन नहीं प-, न पैदा हो, घरघराहट नहीं पैदा हो, तो वैसे वर्ड जो है अघोष कहलाते हैं। कौन कौन से हैं ऐसे हम समझेंगे आसानी से। हर वर्ग का प्रथम दो ध्वनियां, यानी हर वर्ग का पहला, आप लोग ध्यान देंगे, हर वर्ग का पहला और दूसरा वर्ण जो है अघोष कहलाता है। यानी कैसे हम समझेंगे अघोष कहलाता है पहला और दूसरा वर्ण, जैसे क वर्ग है तो क वर्ग में क और ख, च वर्ग में च और छ, ट वर्ग में ट और ठ, त वर्ग में त और थ, द वर्ग, प वर्ग में प, यहाँ आप लोग, आप लोग ध्यान देंगे थ। ये सभी क्या हैं, ये सभी अघोष कहलाते हैं, हर वर्ग का पहला और दूसरा। ठीक है, घोष क्या है, जिन स्वर तंत्रियों में कंपन हो यानी घरघराहट पैदा हो। अब ऐसे हम समझेंगे हर वर्ग का अंतिम तीन ध्वनियां, यानी याद रख लीजिए तीसरा, चौथा, पांचवा। ठीक है, क्या कहलाता है यहाँ हम देख लेते हैं, घोष कहलाता है। जैसा कि यहाँ देख लेंगे, तीसरा क्या है, ग घ अंग, क्या है, यह घोष कहलाता है। तो इस प्रकार से आप समझेंगे कि तीसरा, चौथा, पांचवा। घोष के साथ साथ कहीं दिया रहता है सघोष। ठीक है, तो घोष और सघोष दोनों एक ही हैं। जब पूछा जाए तो हर वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण क्या कहलाता है, घोष कहलाता है। ठीक है, आगे हम चलेंगे, अल्प प्राण क्या है, महाप्राण क्या है। ठीक है, अल्प प्राण जिनके उच्चारण में सीमित वायु निकलती हो, अल्प प्राण कहलाते हैं। अब हम ट्रिक से समझेंगे कि प्रत्येक वर्ग की पहली, तीसरी, पांचवी अल्प प्राण, यानी यहाँ देखेंगे A L P, A L P यानी अल्प प्राण, यानी एक दो तीन, इसमें तीन क्या है, तीन वर्ण आ रहे हैं, तो क्या होगा, पहला, तीसरा और पांचवा, हर वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा। जैसे क, ख, ग, घ, अंग, यहाँ दिया हुआ है। हर वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा क्या कहलाता है? अल्प प्राण कहलाता है। महाप्राण क्या कहलाता है? दूसरी और पांचवी ध्वनि। हर वर्ग का दूसरी जो ध्वनि है ख और घ, यहाँ दिया हुआ है दूसरी, यहाँ ध्यान रखेंगे पांचवी नहीं होगा, यहाँ दूसरी और चौथी होगा। क्या होगा? दूसरी और चौथी, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं दूसरी और चौथी या चौथी जो है हर वर्ग का महाप्राण कहलाता है। और हम यहाँ समझ लेते हैं, जैसे कि अभी हमने पढ़ा था, क्या यहाँ देख लेते हैं, य र ल व, यानी क्या है? अंतस्थ व्यंजन, उष्म व्यंजन। अंतस्थ व्यंजन और उष्म व्यंजन में हम समझ सकते हैं कि अंतस्थ व्यंजन जो है य, र, ल और व, ये क्या है? तो ये सभी जो है क्या है? सघोष है। क्या है? सघोष है और क्या है? सघोष के साथ साथ अल्प प्राण है। आप लोग इसे ध्यान रखेंगे। य र ल व क्या है? ये अंतस्थ व्यंजन है, लेकिन जब श्वास और प्रयत्न के आधार पर हम पढ़ेंगे तो यह सघोष होंगे, अल्प प्राण होंगे। लेकिन जब यहाँ हम देखेंगे जो उष्म व्यंजन है जिसमें तालव्य स है, दंत स है, मूर्धन्य स है, ये तीनों क्या है? इसमें एक और आता है क्या? ह। ये क्या है? ये सभी जो है उष्म व्यंजन है। लेकिन इसमें तीनों जो आपका स आता है वह अघोष है। क्या है? अघोष। तीनों जो स है वह अघोष है और महाप्राण है। लेकिन इन उष्म व्यंजन में जो आपका एक वर्ण ह आता है वह क्या कहलाता है? सघोष, यानी सघोष महाप्राण। ठीक है, सघोष महाप्राण। तो इस प्रकार आप समझ जाएंगे उष्म व्यंजन में तीनों स जो है वह अघोष है, महाप्राण है, लेकिन जो ह है वह सघोष है, अल्प प्राण है। और यहाँ अंतस्थ व्यंजन क्या है? सघोष अल्प प्राण। तो इस प्रकार से हम जो है व्यंजन वर्णों का उच्चारण कर सकते हैं और उन्हें आसानी से समझ सकते हैं। अब हम अभ्यास प्रश्नों को करेंगे जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, उससे हम समझ जाएंगे। तो आप लोग हमारे साथ साथ अभ्यास प्रश्नों के जो सही उत्तर है उसे देते चलें। पहला है, भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं? तो आप लोग इसका उत्तर देंगे। हमने क्लास में पढ़ा था, विस्तार से चीज़ों को समझा था, तो हम हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग इसका सही जवाब दे दिए होंगे। इसका सही उत्तर क्या होगा? डी होगा। वर्ड यानी अक्षर जो है वह भाषा की सबसे छोटी इकाई है जिसका हम दो टुकड़ा नहीं कर सकते हैं, इसको विभाजित नहीं कर सकते हैं। ठीक है, आगे हम देखेंगे दूसरा प्रश्न दिया है, वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णमाला यानी वर्णों के व्यवस्थित समूह को, जब हम वर्णों को एक व्यवस्थित क्रम में रखकर एक समूह में रखते हैं तो वह वर्णों वर्णमाला कहलाता है, यानी इसका सही जवाब क्या होगा? सी होगा। आगे हम चलते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन वर्ण जो है अंतस्थ व्यंजन नहीं है? तो आप लोग इसका सही जवाब दे दिए होंगे, क्लास को विस्तार से समझे होंगे तो इसका सही जवाब दे दिए होंगे, हम उम्मीद करते हैं। यह क्या है? यह अंतस्थ व्यंजन है। र आपका अंतस्थ व्यंजन है, वह भी अंतस्थ व्यंजन है, यानी ह जो है आपका अंतस्थ व्यंजन नहीं है। ह क्या है? ऊष्म व्यंजन है। क्या है? ऊष्म व्यंजन है। आगे हम चलते हैं, अगले प्रश्न की ओर देख लेते हैं। प्रश्न नंबर चार में दिया है, य र ल व व्यंजनों को कौन सा व्यंजन कहते हैं? तो य र ल व व्यंजनों को अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। स्पर्श व्यंजन किसे कहते हैं? तो क वर्ग से लेकर प वर्ग तक, प वर्ग तक जो 25 वर्ण हैं, व्यंजन 25 व्यंजन हैं, वह जो है स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। ऊष्म व्यंजन क्या कहलाते हैं? हम देख लेते हैं एक बार और। श तालव्य श, दंत श, मूर्धन्य श और ह जो है आपके ऊष्म व्यंजन है। इसमें इसका सही उत्तर क्या होगा? अंतस्थ व्यंजन। आगे हम देख लेते हैं पांचवा, हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन कौन से होते हैं? यानी जैसा कि अभी हमने देखा इसका सही जवाब आप लोग दे दिए होंगे, तो पांचवा का ए होगा इसका सही उत्तर। इस प्रकार हम क्लास को पढ़कर जो है प्रश्नों को आसानी तरीके से समझकर हल कर सकते हैं। छठवां दिया है, प्रयत्न के आधार पर ल वर्ण किस प्रकार की ध्वनि है? यानी जैसा कि अभी हमने पढ़ा था ल वर्ण क्या है, तो ल वर्ण जो है वह पार्श्विक व्यंजन है। क्या है? पार्श्विक। जैसा कि आप लोग एक बार दिखा देते हैं जिससे आप लोग आसानी से चीज़ों को समझ जाएंगे। ल क्या है? पार्श्विक है और र आपका क्या है? लुंठित है। तो इस प्रकार से आपके एग्जाम में प्रश्न बनते हैं, जैसे कि अभी हम अभ्यास प्रश्नों को कर रहे हैं। ठीक है, आगे हम चलते हैं प्रश्न नंबर सात को देख लेते हैं। इसमें पूछा है निम्न में से ओष्ठ ध्वनि नहीं है। आप प्रश्नों को ध्यान से पढ़ेंगे, पूछा है नहीं है, ओष्ठ ध्वनि कौन नहीं है। सबसे पहले हम देखेंगे ओष्ठ ध्वनि कौन कौन सा है। ख ओष्ठ ध्वनि है, म ओष्ठ ध्वनि है, प, यानी प वर्ग के जितने भी वर्ण हैं ओष्ठ ध्वनि है। च जो है आपका ओष्ठ ध्वनि नहीं है। च क्या है? च जो है इसका उच्चारण होता है तालु से, यानी तालव्य ध्वनि है। ठीक है, आगे हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर आठ को। इसमें पूछा है निम्न में कौन व्यंजन पार्श्विक है, यानी आप लोग ध्यान देंगे यहाँ होगा पार्श्विक है।
तो पार्श्विक व्यंजन कौन है? तो पार्श्विक, यहाँ आप लोग ध्यान देंगे, ल जो है आपका पार्श्विक है, जैसा कि अभी हमने यहाँ पर पढ़ा, यहाँ पर हमने देखा कि पार्श्विक व्यंजन कौन है, ल जो है यहाँ पार्श्विक है, यहाँ भी आपको उसी तरीके से पूछ लिया। आगे हम देख लेते हैं हिंदी तालव्य ध्वनियाँ कौन सा है, यानी तालु से जिसका उच्चारण होता है, तो त वर्ग के जो होते हैं वह तालव्य होते हैं। इसका सही जवाब आप लोग दे दिए होंगे। दसवां प्रश्न को देखते आप सही जवाब दे दिए होंगे। कौन सी ध्वनि अल्पप्राण है, यानी अल्पप्राण क्या है? ए एल पी। इस आप ट्रिक से समझेंगे, इन ट्रिक से समझेंगे। ए एल पी यानी पहला, तीसरा और पांचवा, हर वर्ग का, इसका हर वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा जो वर्ण है अल्प प्राण है। तो इसमें हम देखेंगे पहला, तीसरा, पांचवा। पहला क्या है, यहाँ देखेंगे तीसरा क्या है, त क्या है, यह पहला है, थ क्या है, यह दूसरा है, थ क्या है, थ पाँच क्या होगा, त थ यह दूसरा होगा, ध क्या है, त थ ध, ध यानी या द ध, इस प्रकार से हम देखेंगे इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, आगे हम देख लेते हैं अगला क्या होगा, यहाँ पर देख लेते हैं ग्यारहवां क्वेश्चन। इसमें दिया है कि निम्न में से कौन सा दंतोष्ठ है, कौन सा ध्वनि दंतोष्ठ यानी दंत और ओष्ठ से इसका उच्चारण होता है, दांत और ओष्ठ से इसका उच्चारण होता है, दंतोष्ठ कहलाता है। कौन सा है? वह जो है दंतोष्ठ है। आगे हम देखेंगे प्रश्न नंबर बारह, जिसमें पूछा हिंदी की स्पर्श, घोष, महाप्राण, दंत व्यंजन कौन सी है। काफी महत्वपूर्ण है तो इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। जो घोष भी हो यानी घोष सघोष हो, महाप्राण हो, दंत हो और स्पर्श व्यंजन भी हो, काफी महत्वपूर्ण है, तो इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। दंत भी हो, घोष भी हो और महाप्राण भी हो। इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा आप लोग दे लेंगे, सी होगा थ। ठीक है, इस प्रकार से भी प्रश्न पूछे जाते हैं कि कई उच्चारण स्थान को एक साथ पूछ लिया जाता है। अगला हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर तेरह, स्वरों की सहायता से उच्चारित वर्ण क्या है, यानी स्वरों की सहायता से जो भी उच्चारित वर्ण है वह व्यंजन कहलाते हैं। व्यंजन स्वतंत्र रूप से नहीं बोले जाते हैं, उन्हें उच्चारण करने के लिए स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है, तभी उसका उच्चारण हो पाता है। आगे हम देख लेते हैं अगला प्रश्न, इसमें दिया है क ख ज फ, यानी आप लोग ध्यान देंगे इसके नीचे नुक्ता लगा हुआ है, क ख ज और फ, इस प्रकार के जो शब्द हैं, इस प्रकार के जो वर्ण हैं, वह किस प्रकार क्या कहलाते हैं? अरबी और फारसी के वर्ण कहलाते हैं, जिसे आगत शब्द, आगत वर्ण कहते हैं। आगत वर्ण यानी जो विदेशों से आए हैं, अरबी और फारसी। काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे आप लोग याद रखेंगे, नोट कर लेंगे। एक प्रश्न आपके एग्जाम में इससे आता है तो आपके एग्जाम अभ्यास प्रश्न में ये प्रश्न आ गया तो आप इसे याद रखेंगे। जब भी क या किसी भी वर्ण के नीचे नुक्ता लगा हो, यह क्या कहलाते हैं? अरबी फारसी। इसका उच्चारण कैसे करते हैं? अह क, अह ख या क ख ज फ, इस प्रकार से करते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं और इस क्लास का अंतिम अभ्यास प्रश्न होगा। इसमें दिया है पंचमाक्षर किसे कहते हैं? आप लोग इसका सही जवाब दे दिए होंगे। इसका सही उत्तर होगा सी, जो है हर वर्ग का पांचवा वर्ग जो है पंचमाक्षर कहलाता है। ण, ञ, ण, न और म जो है पंचमा अक्षर कहलाता है। तो इस प्रकार से हम जो है व्यंजन वर्णों के उच्चारण अभ्यास के माध्यम से समझ गए होंगे, परिभाषा के माध्यम से, ट्रिक के माध्यम से समझ गए होंगे। उम्मीद करते हैं आपको, आप लोगों को आज की क्लास समझ में आई होगी। तो आज के लिए इतना ही। आप लोगों को इसका जो पीडीएफ है वह जो जितने भी पेड स्टूडेंट हैं उनको हमारे ग्रुप में मिल जाएगा। तो फिर मिलते हैं अगले क्लास में अगले नए टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।